नमस्कार, आप देख रहे हैं IndiaTV, आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी जोशी। कर्नाटक चुनाव में वोटिंग से एक दिन पहले Bajrang Dal आज देश भर में hanuman chalisa का पाठ कर रहा है। hanuman chalisa का पाठ कांग्रेस के विरोध में हो रहा है। कई जगहों पर यह पाठ शुरू भी हो चुका है और कई जगहों पर यह शुरू होने वाला है। कर्नाटक चुनाव में कांग्रेस ने सरकार बनने पर Bajrang Dal पर बैन का वादा किया और इसके विरोध में हिंदू संगठन आज हनुमत शक्ति जागरण अभियान चला रहे हैं। बेंगलुरु में आज Bajrang Dal कार्यकर्ता बाइक रैली निकालेंगे और फिर hanuman chalisa का पाठ करेंगे। इस वक्त दो तस्वीरें आप IndiaTV पर देख रहे हैं। बेंगलुरु में hanuman chalisa का पाठ हो रहा है तो लखनऊ के हनुमान मंदिर में भी आज सुबह सुबह hanuman chalisa का पाठ हुआ। इस वक्त बेंगलुरु से संवाददाता टी राघवन हमारे साथ जुड़ गए हैं। राघवन, ये एक ऐसा मुद्दा भारतीय जनता पार्टी को अपने हाथ में मिल गया है जिसे वो खरी खरी सुना रहे हैं कांग्रेस पार्टी को, लेकिन बात अब बहुत आगे बढ़ चुकी है और पूरे देश में एक माहौल बन रहा है। आप बेंगलुरु की कहानी बताएं, वहां पर आप क्या तस्वीरें देख पा रहे हैं? राघवन, आप अगर मुझे सुन पा रहे हैं जरा वहां की तस्वीरें दिखाएं और क्या रिएक्शन आ रहे हैं बताएं। तो तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं, बजरंग बली पर जबरदस्त दंगल चल रहा है। Bajrang Dal के कार्यकर्ता जैसे ही कांग्रेस पार्टी ने ये वादा किया कि वो सरकार में आएंगे तो Bajrang Dal पर बैन लगाएंगे और उसके बाद से Bajrang Dal मुखर होकर अलग अलग क्षेत्रों में hanuman chalisa का पाठ कर रहा है। आज नागपुर में भी होगा, बेंगलुरु में भी होगा। बेंगलुरु में तो बाइक रैली निकाली जाएगी और फिर hanuman chalisa का पाठ किया जाएगा। इतना ही नहीं, दिल्ली में भी होगा। हिंदू संगठन हनुमत शक्ति जागरण अभियान चला रहे हैं और देश भर के अलग अलग कोनों में आज hanuman chalisa का पाठ किया जाएगा। दरअसल कांग्रेस ने अपने मैनिफेस्टो में Bajrang Dal पर बैन का वादा किया, अब वो उसी के लिए मुसीबत बन गया है। कर्नाटक में कल वोटिंग होनी है और इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कर्नाटक की पब्लिक के लिए एक वीडियो संदेश जारी किया।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।